तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का match नंबर 45 है ना, इस match में Lucknow Super Giants के सामने होगा Chennai Super Kings. अगर हम यहाँ पे Lucknow Super Giants की बात करें तो पिछला ये match आरसीबी से हारे हैं। हारने के साथ साथ ना थोड़ा सा डब्ल्यू डब्ल्यू ई की भी लड़ाई हुई थी दोनों, मतलब लखनऊ और आरसीबी के बीच में। तो मतलब थोड़ा सा अब लखनऊ में match होगा तो टीमें सोचेंगे यार ग्यारह बारह खिलाड़ी ले चलते हैं, उसके अलावा जॉन सेना, ग्रेट खली, इनको भी ना हम अपने खेमे में रख लेते हैं, कहते हैं ये हमारे फॉरेन प्लेयर हैं। मान लो कभी ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू ई का माहौल बना तो लखनऊ वालों को अदब सिखा सके कहाँ पे, लखनऊ पे। वैसे अब match पे आते हैं तो लखनऊ ना अपने घर में अपने घर में बैक टू बैक तीन match हार चुका है। वही chennai और जो लखनऊ का पिछला match खेला गया था आईपीएल 2023 का, उस match में chennai ने अपने घर में लखनऊ वालों को अदब से हराया था। बोला था भैया chennai के घर में chennai को हराना बहुत ही मुश्किल है। तो भाई लोग क्या chennai अभी लखनऊ जाएगा और लखनऊ के घर में लखनऊ को बोलेगा पहले आप हार जाइए अदब से और करेगा फिर से मैदान फतेह, या लखनऊ बोलेगा भैया हम तुम्हारे घर में हारे जरूर थे लेकिन अपने घर में ना बदला लेंगे और पिछली हार का बदला लेंगे, जैसे आपने हमें chennai में हराया हम आपको लखनऊ में हराएंगे। तो आप भी तो ये जानना चाहते होंगे ना जो आज का match है कौन सी टीम अपने नाम पर कर पाएगी, chennai या फिर लखनऊ। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, बस करना क्या है आपको पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है। इसके अलावा आप मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि मेरी Telegram पे ना आईपीएल के सभी मैचों की बिल्कुल जबरदस्त वाली prediction मिल रही है। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पर जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग लखनऊ वर्सेस chennai के बीच में अभी तक दो match खेले गए। पिछले सीजन एक match खेला गया था आईपीएल 2022 में, उस match को लखनऊ ने अपने नाम पे किया था और इस सीजन जो एक match खेला गया इसे chennai ने अपने नाम पे किया। मतलब chennai ने पिछली जो सीजन जो हारा था आईपीएल 2022 में, इस सीजन हिसाब बराबर कर लिया। आ, अभी बारी है आगे जाने की, मतलब जो टीम यहाँ match जीतेगी वो आगे चली जाएगी, यहाँ पे भी एक दूसरे के सामने और पॉइंट्स टेबल में भी, क्योंकि जो टीम यहाँ match जीतेगी वो तो आगे तो जाएगी जाएगी, इसके साथ साथ ना दूसरी टीम को पीछे धक्का भी दे देगी कि भाई साहब आप यहीं रहो, मैं तो आपसे आगे चला। तो दोनों टीमों के लिए जो match है ना वो काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, लखनऊ के लिए तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपने ही घर में यार तीन तीन match back to back Lucknow हार गए। तो दोस्तों लखनऊ के मैदान पे अभी तक आईपीएल के पांच match खेले गए, जिसमें से तीन match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, दो match में क्या हुआ टारगेट चेज। अगर हम यहाँ पे देखें चेज और डिफेंड की कहानी कहीं ना कहीं बराबरी की चल रही है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 155, 155 रन, टारगेट चेज की बात करें 151, एक सौ इक्यावन के नीचे स्कोर बनेगा। दस match में से आठ match में टारगेट चेज हो सकता है। आप बोलोगे पिछले match में एक सौ छब्बीस बने थे फिर भी चेज ना कर पाए, हो जाता है किसी किसी match में। टारगेट डिफेंड की बात करें तो 167, एक सौ सड़सठ प्लस स्कोर बनेगा तो 10 match में से 8 match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 151 से 167 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग लखनऊ के मैदान पे जो match है ना आपको हाई स्कोरिंग देखने को नहीं मिलता, या तो लो स्कोरिंग होता है या फिर मीडियम स्कोरिंग होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ड्राई एंड हार्ड है। शुरू में जो बॉल होता है ना, मतलब जब तक नया होता है चार पाँच ओवर हाँ, पावर प्ले में हम कह सकते हैं थोड़ा बहुत रन बनते हैं, लेकिन जैसे पिच यूज हो जाता है, बॉल पुराना हो जाता है, तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा रुक कर आता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है ना वो बिल्कुल स्लो है और जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको काफ़ी ज़्यादा घुमाव भी मिलता है, इसलिए स्पिनर्स के सामने रन बनाना छोड़िए, विकेट बचाना भी थोड़ा सा मुश्किल होता है। बाउंड्री लेंथ भी यहाँ की ठीक ठाक है, सिक्सटी फाइव मीटर से सेवेंटी एट मीटर की है, इसलिए यहाँ पे जो match होता है थोड़ा सा लो स्कोरिंग होता है या फिर मीडियम स्कोरिंग match होता है। लखनऊ सुपर जायंट्स की बात करें तो अपने घर में पांच match खेला, दो जीता, तीन हारा, यानी लखनऊ अपने घर में अच्छी खासी परफॉर्मेंस ना कर पा रहा है। इनके चकबक ना चल रहे, जो भी टीमें आ रही है इनको बैक टू बैक मैचेस हरा रही है। कहां पर लखनऊ को, लखनऊ के घर में chennai पहली बार यहाँ पे match खेलेगा। जानते हैं जब पहली बार खेलेगा तो क्या कर लेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स की। आई थिंक इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो मे भी कोई चेंज ना होगा। के एल राहुल का थोड़ा सा फिटनेस का इशू देखना होगा, अगर पूरी तरह से फिट होंगे तो के एल राहुल खेलेंगे, कप्तानी करते नजर आएंगे। अगर हम यहाँ पे लखनऊ की बल्लेबाजी की बात करें तो वही जो फॉरेन बल्लेबाज है ना, निकोलस पूरन, मार्कस स्टोनिस और काइल मेयर्स, इन तीनों के इर्द गिर्द ही इनकी जो बल्लेबाजी है वो चल रही है। लेकिन लखनऊ के लिए प्रॉब्लम ये हो जाती है कि जब लखनऊ में खेलते हैं तो यहाँ का जो पिच है काफी ज्यादा स्लो है, स्पिनर्स को हेल्प करता है। तो ये जो तीनों विदेशी बल्लेबाज है ना, काइल मेयर्स, निकोलस पूरन और मार्कस स्टोनिस, इनका बल्ला चल ना पाता। बाकी बल्लेबाजों की बात करें, के एल राहुल की बात कर लो, दीपक हुडा, आयुष बदोनी और कुणाल पांड्या, इनका बल्ला तो कहीं भी ना चल रहा, चाहे लखनऊ में खेले या लखनऊ के बाहर खेले। तो बल्लेबाजी जब लखनऊ में होती है, मतलब जब टीम लखनऊ में खेलती है लखनऊ की, तो ये फंस जाती है, क्योंकि काइल मेयर्स, मार्कस स्टोनिस और निकोलस पूरन रन बना रहे हैं, लेकिन लखनऊ की पिच पे जो इतना ज्यादा स्लो पिच है कि यहाँ पे ये भी फंस जाते हैं। तो बाकी के बल्लेबाज वैसे भी आउट ऑफ फॉर्म है, चाहे दीपक चाहे दीपक हुडा की बात कर लो, के एल राहुल, कुणाल पांड्या या फिर आयुष बदोनी की, तो इनकी बल्लेबाजी लखनऊ के मैदान पे बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल कर रही है, मतलब अपने ही घर में, तभी तो अपने घर में बैक टू बैक मैचेस हार रहे हैं। गेंदबाजी की बात करें तो लखनऊ की गेंदबाजी है वो ठीक ठाक चल रही है, क्योंकि जो इनकी तेज गेंदबाजी है, जब से नवीनुल हक गेंदबाजी कर रहे हैं, ऐसी पिचों को बहुत अच्छे तरीके से यूज करते हैं, किफायती भी रहते हैं, विकेट भी निकालते हैं। और यश ठाकुर भी ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं, खराब गेंदबाजी नहीं कर रहे, ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। बाकी जो स्पिनर्स है लखनऊ की वो तो कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, क्योंकि रवि बिश्नोई लगातार सभी मैचों में किफायती हो रहे हैं, विकेट निकाल रहे हैं। अमित मिश्रा भी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, कुणाल पांड्या भी लखनऊ की पिच पे विकेट निकालते हैं और पिछले match में कृष्णप्पा गौतम ने भी खेला था, उन्होंने भी बढ़िया गेंदबाजी करी थी। मतलब लखनऊ के जो गेंदबाज हैं वो कह रहे हैं कि मुस्कुराइए, लखनऊ की गेंदबाजी अच्छी चल रही है, लेकिन जो बल्लेबाज है वो कह रहे हैं ना मुस्कुराइए मत, क्योंकि बल्लेबाजी अच्छी नहीं चल रही। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे Chennai Super Kings की बात करें तो chennai को ना लखनऊ की पिच से ज्यादा फर्क रखना पड़ेगा, क्योंकि जो एम ए चिदम्बरम का मैदान है, जो chennai का घर है ना, कुछ कुछ वैसी कंडीशन उसकी भी है जैसी लखनऊ की कंडीशन है। तो ऐसी पिचों के एम एस धोनी की जो सेना है ना काफी ज्यादा आदी है। हालांकि चेंजेस की बात करें तो मतलब chennai के खेमे में कोई चेंज ना होगा, क्योंकि जो इनकी बल्लेबाजी ऋतुराज गायकवाड़ और डिवेन कन्वा काफी अच्छी शुरुआत कर रहे हैं। उसके बाद जैसी जरूरत होती है वैसे बल्लेबाजों को भेजा जाता है, अपना अपना काम करके आते हैं। जल्दी विकेट जाता है तो अजिंक्य रहाणे आते हैं, रन बनाते हैं, तेज गति से रन बनाते हैं। थोड़ा देर से विकेट जाता है तो शिवम दुबे आते हैं जो तोड़ फोड़ के रख देते हैं। बाकी मोइन अली का बल्ला चल रहा है, हाँ अंबाती रायडू का बल्ला ना चल रहा। आखिरी में फिनिश करने के लिए एम एस धोनी, रविंद्र जडेजा आते हैं, ये भी फिनिश करके काफी अच्छे से जाते हैं। तो अगर हम यहाँ पे देखें जो बल्लेबाजी लाइनअप है ना वो बहुत ही धमाल है, किसकी, चेन्नई सुपर किंग की। और लखनऊ वाले पिच पे इनको ज़्यादा फर्क ना पड़ेगा, बोलेंगे अरे पगले ऐसा तो अपना घर है, हम तो अपने घर में भी ऐसे ही खेलते तो तुम्हारे घर में तो आराम से ही खेल लेंगे। और गेंदबाजी की बात करें तो कमाल ही गेंदबाजी चल रही। मे बी दीप, दीपक चाहर इस match में आपको आकाश सिंह की जगह पे खेलते नजर आ सकते हैं। मे बी थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी जरूरी नहीं है, अगर वो खेलते तो गेंदबाजी थोड़ा सा मजबूत हो सकती है क्योंकि आकाश सिंह थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं। लेकिन मथीसा पथिराना की बात करें और तुषार देशपांडे की बात करें तो काफी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं और जिस तरह से वो वेरिएशन करते हैं ना लखनऊ के पिच पे और ही कमाल दिखेंगे। बाकी जो इनके स्पिनर्स है महेश तीक्षणा को उतने विकेट ना मिल रहा है लेकिन किफायती हो रहे हैं, लेकिन जडेजा को इस बार विकेट मिल रहा है, किफायती होने के साथ साथ जडेजा को विकेट भी मिल रहा है। जरूरत पड़ने पर मोइन अली आते हैं, अपने हाथ दिखाते हैं। तो chennai की जो गेंदबाजी है ना, एक दो गेंदबाजों को छोड़कर इनकी गेंदबाजी भी बढ़िया चल रही है, बल्लेबाजी भी काफी ज्यादा बढ़िया चल रही है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स match के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो लखनऊ ने अपने लास्ट के सिक्स match में तीन match जीता, तीन match हारे, मतलब एक जीत रहे हैं एक हार रहे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन एट्टी सेवन, एक सौ सत्तासी रनों का, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो एट पॉइंट सिक्स एट, जो थोड़ा सा हम कह सकते हैं महंगा है, बहुत अच्छा या बहुत खराब नहीं है। वहीं दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो इन्होंने भी अपने लास्ट के सिक्स match में तीन match जीते, तीन match हारे, मतलब chennai की भी वही कहानी चल रही है, एक match जीत रहे हैं तो एक match हार जा रहे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन एट्टी फाइव, एक सौ पिचासी रनों का, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो eight point six zero, eight point six zero की बात करें तो ना बहुत अच्छा कह सकते हैं ना बहुत ही खराब कह सकते हैं। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो चाहे रिजल्ट की बात करें, बल्लेबाजी एवरेज की बात करें या गेंदबाजी एवरेज की बात करें, हर जगह जो मामला है ना वो बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। तो भाई लोग हमने सारे कुछ जान लिया इस match के बारे में। चलो अब वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, ये जो match है कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं। और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूं, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। तो भाई का सपोर्ट जरूर करें। करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और भाई लोग अगर आपको इस match की बिल्कुल सटीक जानकारी चाहिए, जैसे कि जो match है कौन सी टीम अपने नाम पे कर सकती है, या फिर जो सिक्का है वो किसके पक्ष में गिर सकता है, या फिर भाई लोग आज के match में कितना स्कोर बनेगा पांच दस पंद्रह ओवर में, अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है the sport Prince consultancy, इस ऐप पे ना आप सारी जानकारी ले सकते हैं, या फिर दोस्तों इनको व्हाट्सअप करके भी ना सारी चीजें पूछ सकते हैं, है ना। बहुत ही ज्यादा आसान एंड जबरदस्त। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, ऐप को डाउनलोड करें और आज से ही स्टार्ट हो जाए। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो जो chennai की टीम है ना भैया, वो तो लखनऊ से ज्यादा बेहतर मुझे नजर आ रही है। तो हम ये कह सकते हैं जो match है फोर्टी एंड सिक्सटी का, forty Lucknow Super Giants and sixty Chennai Super Kings. तो अगर आप यहाँ पे चाहें जो मजबूत टीम है Chennai Super Kings, उसके साथ जा सकते हैं। लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है ये जो match है ना लखनऊ सुपर जायंट्स अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग, इसमें थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो match है ना लखनऊ सुपर जायंट्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction है ना वो Telegram पर ही मिलेगी। वैसे भी आपको पता ना आईपीएल के बहुत ही कम मैचेस बचे हैं और आपको मेरे Telegram पर बचे हुए आईपीएल के सभी मैचों की बिल्कुल जबरदस्त वाली prediction मिलने वाली है, तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.